ctet 2021 के लिए बेस्ट 10 क्वेश्चंस की आठवीं वीडियो लेकर आपके सामने आ चुका हूं। शायद कोई ही स्टूडेंट होगा जो हर सब्जेक्ट की पेडागोजी और हर सब्जेक्ट का कंटेंट CTET के लिए हमारे चैनल से ना कर रहा हो, तो आप भी जुड़े रहें। और इस वीडियो में भी हम 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो हिंदी ग्रामर के प्रत्येक पहलू को छुएंगे और टेट एग्जाम के लिए आपको पूरे तरीके से तैयार कर देंगे। तो अपना कुछ टाइम निकाल कर ही इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी काम की होने वाली है। हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी है जिसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और CTET को आसानी से क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि CTET के अंदर जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो हमारी मॉक टेस्ट के अंदर से ही रिपीटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। आज सब्सक्रिप्शन लेने वाले स्टूडेंट है अंकिता शुक्ला और कल 8 लोगों ने सब्सक्रिप्शन लिया, सपना, उमेश, आशीष गौतम, रिंकू मिश्रा, वसीम सिद्दीकी, विकास कुमार, रणवीर कौर और रूपाली ने। आप भी लीजिएगा बैक टू स्कूल ऐप पर इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन, ताकि आपका एग्जाम बिल्कुल ना रुके। तो आज की इस वीडियो में हम 10 क्वेश्चन करेंगे लगातार और इससे पहले की 7 वीडियो भी आपको देखनी है। तो चलो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, अपने नंबर काउंट करते चलना है आपको। मनस्ताप संधि का विच्छेद करिए। मनस्ताप, तो देखिए ये होगा मन है प्लस ताप। आंसर क्या होगा? मन है प्लस ताप। देखिए संधि जो होती है वो दो वर्णों के मेल को कहते हैं, और इसके अंदर संधि कौन सी हुई? अगर संधि पूछे कौन सी है तो ये विसर्ग संधि होगी। कौन सी संधि होगी? विसर्ग संधि होगी दोस्त। यानी कि विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आ जाए तो दोनों के मेल से भी, मेल से जो चेंज होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। ठीक है, आपने देखा कि यहां पर क्या हुआ, विसर्ग के बाद कोई स्वर या व्यंजन आ गया तो इससे चेंज हुआ है। मन है प्लस ताप मिलकर मन स्ताप बन गया है, आधा से आ गया है यहां पर, तो यह विसर्ग संधि होगी। चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्वागत में सही संधि है। पहले तो इसका संधि में विग्रह कर लेते हैं, सु प्लस आगत। स्वागत का संधि विच्छेद सु प्लस आगत होगा और ये यण स्वर संधि होगी। कौन सी होगी? यण स्वर संधि। यण स्वर संधि, इसका मतलब हुआ कि छोटी ई बड़ी ई के आगे अगर कोई भी असमान स्वर हो तो ये जो छोटी ई और बड़ी ई है ये क्या हो जाता है? ये हो जाता है।
और मान लो कि छोटे ऊ और बड़े ऊ के सामने मान लो कोई विजातीय स्वर आ गया तो छोटे ऊ और बड़े ऊ का वह हो जाता है। और मान लीजिए री, ऋषि वाला री आ गया, उसके आगे अगर कोई विजातीय स्वर आ गया तो री का क्या हो जाता है, र हो जाता है। तो ये यण स्वर संधि है या यण संधि है। तो स्वागत का अगर संधि हम करें तो सु प्लस आगत और आंसर होगा आपका यण संधि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जीवनोपयोगी शब्द का संधि विच्छेद क्या है, बताइए। जीवन प्लस उपयोगी, जीवन प्लस उपयोगी, दो शब्दों के योग से आपका जीवनोपयोगी बना है। इसके अंदर गुण संधि होगी। अगर संधि भी पूछे तो आपकी गुण संधि का ये एक बहुत ही सुंदर एग्जाम्पल है। इसका नियम क्या होता है, ए और उ इज इक्वल टू ओ, ये आपका गुण संधि का रूल है। यानी कि इसमें ए आ के आगे ई या बड़ी ई आ जाए तो देखो यहां पर आपको मैं इसे बोलना मुश्किल होगा। देखिए गुण संधि का सीधा सीधा यहां पर अगर मैं रूल आपको बताऊं तो सीधा सीधा रूल ये होता है कि मान लो इसमें ए आ के आगे छोटी बड़ी ई हो तो ए छोटा ऊ बड़ा ऊ हो तो ओ तथा री हो तो र हो जाता है। इसे गुण संधि कहते हैं। पर यहां पर तो सिर्फ यह पूछा गया था कि जीवन उपयोगी शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, जीवन प्लस उपयोगी, जो गुण संधि का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अति प्लस ईव में कौन सी संधि है, बताइए। अति प्लस ईव, अगर आप इसकी संधि कर दें तो कौन सा वर्ड बन के निकल के आएगा, अतीव, बड़े ई की मात्रा। तो संधि का शब्द होता है मेल, ठीक है। दो निकटवर्ती वर्ण या ध्वनियों के परस्पर मेल से होने वाला जो चेंज है उसको आप संधि बोलते हैं। अति प्लस ईव अतीव बनता है और ये दीर्घ संधि होगी। कौन सी संधि होगी, दीर्घ संधि।
दीर्घ संधि। अगर इसका नियम बताएं ये कैसे होगा, तो छोटी ई प्लस बड़ी ई बड़ा, छोटी ई प्लस छोटी ई बराबर बड़ी ई। अतीव में देखा ये छोटी ई है, यहाँ पर भी छोटी ई है, लेकिन यहाँ पर जब ये संधि हुई इनको तो तय के ऊपर बड़े ई की मात्रा आ गई। दीर्घ स्वर संधि, जब दो शब्दों को संधि करते समय ए या आ के साथ ए और आ हो तो आ बनता है। जब छोटी ई और बड़ी ई के साथ छोटी ई या बड़ी ई हो तो बड़ी ई बनता है। और जब छोटे ऊ और बड़े ऊ के साथ छोटा ऊ और बड़ा ऊ हो तो हमेशा बड़ा ऊ बनेगा। तो ये आपकी दीर्घ संधि है। तो आंसर यहां पर कौन से वाला है? आंसर यहां पर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सही शब्द युगम चुनिए। चलिए देखिए, शब्द युगम होते हैं हिंदी के ऐसे शब्द जिनका उच्चारण समान होता है, लेकिन जो उनका मीनिंग होगा वो डिफरेंट होगा, यानी कि बोले एक जैसे जाएंगे लेकिन उनका मीनिंग अलग होगा। तो सही शब्द बताइए क्या होगा? जगत, कण, अंबिधु, सागर, चूर, सुंदर, चारू, कुएं का चौतरा। देखिए अंबिधु और सागर आंसर होगा सही शब्द युगम अगर हम चूज करें तो, ठीक है ना। ठीक है, जगत को वैसे क्या बोला जाता है? जगत को बोला जाता है आपका कुएं का चौतरा, और कण का मतलब तो कण होता है, तो युग्म शब्द होते हैं अंबिधु और सागर, अंबिधु और सागर, युग्म शब्द अंबिधु और सागर। बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टिकट घर किस प्रकार का शब्द है? टिकट घर, अब देखिए ये शंकर शब्द है। अब आप बोलेंगे कि ये शंकर क्या होता है भाई? देखिए वो वर्ड जो दो भाषाओं के शब्दों को मिलाकर बना लिए जाते हैं उन्हें शंकर शब्द बोलते हैं। दो लैंग्वेज के शब्दों को मिला जुलाकर बनाए गए रूप शंकर शब्द। संकर शब्द विशेष शब्द होते हैं जो दो भिन्न भिन्न भाषाओं के मेल से बने होते हैं। जैसे कि टिकट घर, इसमें जो टिकट है वो कौन सी लैंग्वेज का घर, इंग्लिश का शब्द है, और जो घर है वो किस लैंग्वेज का शब्द है, वो हिंदी का शब्द है। तो टिकट घर हिंदी प्लस इंग्लिश वर्डों से मिलकर बना है, एक इंग्लिश का वर्ड एक हिंदी का वर्ड। तो जब कोई शब्द दो अलग अलग भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना हो तो उसे संकर शब्द बोलेंगे। तो आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्षैत्रिक का तद्भव रूप क्या है बताइए। देखिए तद्भव, तद्भव का अगर आप संधि विच्छेद करने को बोलें तो क्या होगा बताओ? तत् प्लस भाव, जिसका अर्थ हुआ विकसित या उससे उत्पन्न होना। देखिए जो संस्कृत के शब्द थोड़े से चेंज के साथ हिंदी में यूज होने लग गए वो तद्भव हैं, और जो बिना चेंज के डायरेक्ट यूज होते हैं वो तत्सम है। तो यहां पर आपको क्षैत्रिक का तद्भव रूप क्या होगा बताइए। देखिए क्षैत्रिक का तद्भव रूप होगा खेती। क्या होगा दोस्त? खेती होगा।
क्षैत्रिक का तद्भव शब्द होगा खेती। खेती संस्कृत का शब्द नहीं है, वो संस्कृत के क्षैत्रिक शब्द से थोड़े से चेंज के साथ हिंदी में आया है और हिंदी में आकर वो क्षैत्रिक से खेती हो गया। तो आंसर डी होगा यहां पर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से किस शब्द में ई प्रत्यय नहीं है? बताइए कौन से शब्द में ई प्रत्यय नहीं है? देखिए धर्मावलंबी का अगर हम संधि विच्छेद करें, उप सॉरी उपसर्ग और प्रत्यय देखें इसके अंदर, तो ये होगा धर्मावलंब प्लस ई, इसके अंदर तो है। उत्साही देखते हैं, उत्साह प्लस ई इसके अंदर भी है। परिश्रमी का क्या होगा? परिश्रम प्लस बड़ी ई। तो इन तीनों के अंदर तो है, लेकिन क्या जीवनदायी में भी है? देखते हैं एक बार, जीवन प्लस दाई, तो आपने देखा कि ऊपर के तीनों में ए बी और सी में छोटी ई प्रत्यय है। उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है, प्रीफिक्स और सफिक्स, तो ये सफिक्स होता है इंग्लिश वाला। तो जीवनदायी में ई प्रत्यय नहीं है, तो आंसर यहां पर डी हो जाएगा। ठीक है दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। आकर्षक शब्द में उपसर्ग है, बताइए आकर्षक शब्द में, आकर्षण शब्द में कौन सा उपसर्ग है? बताओ। देखिए जो किसी मूल शब्द के आगे लगकर नए शब्द का निर्माण कर दे उसे उपसर्ग कहते हैं। यानी कि आप अगर रूल देखें तो यह होगा कि उपसर्ग प्लस अन्य शब्द बराबर नया शब्द। तो बताइए आकर्षक शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो देखिए आकर्षण में अगर देखें तो आ प्लस कृष्ण, तो यहां पर आंसर आएगा आ, ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। मजा आ रहा है ना आपको क्लास में? बिल्कुल हर सब्जेक्ट की पेडागोजी, और मतलब कि CTET में कोई ऐसी चीज नहीं है पेपर वन पेपर टू में जो मैं करा नहीं रहा हूं। तो आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने यार दोस्तों को लेकर आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से नहीं है। बताइए कौन सा शब्द ए उपसर्ग में से इनमें से नहीं बना है। अब देखिए एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले अनाथ देखते हैं, ए प्लस नाथ, बिल्कुल ए उपसर्ग से बना है। अविश्वास, ए प्लस विश्वास, बिल्कुल ए उपसर्ग से बना है। अपमान, अप प्लस मान, तो देखिए ये अलग निकल आया, लेकिन चौथे को भी देख लेते हैं। अपलक, ए, ए प्लस पलक, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर तीसरा हो जाएगा कि जो अपमान है उसके अंदर अप उपसर्ग है ना कि ए, तो आंसर हो गया सी।
तो आज की ये क्लास कितनी जल्दी चली गई, मुझे भी आप लोगों के साथ जो है डिस्कशन करते हुए पता नहीं लगा क्लास का। और ये आठवीं क्लास थी, hindi pedagogy, हिंदी ग्रामर और हर सब्जेक्ट की क्लासेस आपकी बैक टू स्कूल की हमारे चैनल पर चल रही हैं, तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, इन वीडियोस को देखें। और हमारी ऐप जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और पहले कमेंट में भी मिलेगा, इंस्टॉल नहीं की है तो इंस्टॉल तो करनी ही है। इंस्टॉल करके साइन अप करो, अपना अकाउंट बनाओ ऐप के ऊपर, और फिर क्या करें, सब्सक्रिप्शन ले। जैसे अंकिता शुक्ला, सपना उमेश, आशीष, रिंकी, वसीम, विकास, रणवीर और रूपाली ने लिया। आपका भी इंतज़ार है, सब्सक्रिप्शन लीजिए, हमारे साथ जुड़िए। और यूट्यूब पे अगर आप जुड़े हैं तो हर वीडियो को देखिए ताकि आप लोग अपने एग्जाम्स को हंड्रेड परसेंट क्लियर करें। ठीक है दोस्त, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते जरूर रहना।